नमस्कार, मैं हूं पंकज सिंह गौर। आप देख रहे हैं eye india और हम आज आपको सीतापुर देख रहा है कि उन पांच तस्वीरों के बारे में बताने जा रहे हैं जो व्यवस्था को आईना दिखाती हैं। तो शुरुआत करेंगे, कहीं बेफिक्र मंदी न बन जाए दुश्मन। कोरोना महामारी से जूझे लोग वर्ष दो हज़ार बीस को अभी भूल भी नहीं पाए थे कि एक बार फिर से कोरोना की नई नई खेप देश के विभिन्न राज्यों में आने लगी हैं। ये खेप इतनी खतरनाक है कि उससे निपट पाना मुश्किल है। बावजूद इसके लोग ना तो इसके प्रति गंभीर हैं और ना ही सतर्क। यकीन नहीं होता है तो आप इस नज़ारे को देखिए। होली के त्यौहार में किस तरह लोग ना तो मास्क लगाए हैं और ना ही सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कर रहे हैं। ऐसे में यह कहना गलत न होगा कि खुद लोग कोरोना को दावत देते नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि ये हाल तब है जब रोजाना कोरोना संक्रमित मरीजों के नए-नए मरीज निकल रहे हैं। बढ़ती कोरोना महामारी को भांपकर शासन और प्रशासन इससे निपटने के लिए अलर्ट हो गया है। साथ ही जनता से कोविड प्रोटोकॉल का पालन करने की नसीहत भी दे रहा है। बावजूद कोई सुधरता नजर नहीं आ रहा है। दूसरी तस्वीर में बात ड्राइविंग के वक्त सेलफोन यानी खतरे की घंटी। सुरक्षित सफर तय करने के लिए परिवहन विभाग ने यातायात नियम बनाए हैं ताकि लोग उन नियमों का पालन कर अपना जीवन सुरक्षित रख सकें। बावजूद इसके यातायात नियमों की अनदेखी कर लोग सड़कों पर बेधड़क वाहन दौड़ा रहे हैं। इससे न सिर्फ वो खुद की बल्कि दूसरों की जिंदगी भी खतरे में डाल रहे हैं। ये दृश्य रोजाना शहर में चौराहों पर दिखाई दे रहे हैं। यही नहीं, यह लोग शहर के चौराहों पर ट्रैफिक कंट्रोल करने की जिम्मेदारी निभाने वालों के सामने से निकल जाते हैं, पर जिम्मेदार उन्हें टोकने की जुर्रत नहीं समझते।
जबकि जान है तो जहान है। इंसान की जिंदगी अनमोल होती है, चाहे वह बच्चा हो या नौजवान या बुजुर्ग। इसलिए ड्राइविंग करते समय या सड़क पर चलने के दौरान सावधान रहें। कभी मोबाइल पर बात करते वक्त न गाड़ी चलाएं, न ही रोड क्रॉस करें। यह पूरी तरह खतरे की घंटी है। तीसरी तस्वीर में बात करेंगे एम्बुलेंस में जन्मी नन्ही जान। प्रसूताओं के लिए सुचारू सरकारी एम्बुलेंस संजीवनी साबित हो रही है। दरअसल प्रसूताओं को सहूलियत देने के लिहाज से सरकार ने एक सौ दो एम्बुलेंस सेवा शुरू की है।
एक सौ आठ।
प्रसव पीड़िता की सूचना पर एम्बुलेंस फौरन मौके पर पहुंच जाती हैं। अधिकांश महिलाओं को नज़दीकी सी एच सी में ले जाकर प्रसव कराया जाता है, लेकिन पिछले दिनों एलिया ब्लॉक इलाके की एक गर्भवती महिला को जिला अस्पताल लाया जा रहा था। प्रसव पीड़ा बढ़ने पर प्रसूता का रास्ते में ही एम्बुलेंस में ही प्रसव कराना पड़ा। प्रसूता ने एक बालक को जन्म दिया। जच्चा और बच्चा दोनों सुरक्षित बताए जा रहे हैं। चौथी तस्वीर में बात करेंगे फजीहत कराने पर गंवा बैठे कुर्सी की। विश्व क्षय रोग दिवस पर सीतापुर दौरे पर आए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कार्यक्रम समापन के बाद हेलीपैड पर पाँच मिनट तक अफसरों के साथ गुफ्तगू की। तब तक यह कयास लगाए जा रहे थे कि आखिर सी एम ने अफसरों को किस मुद्दे पर निर्देश दिए, मगर पंचायत चुनाव की अधिसूचना जारी होने से पहले डी एम विशाल भारद्वाज ने बिसवां एस डी एम रामदरस राम पर गाज गिराई तो हर किसी को हेलीपैड पर सी एम की गुफ्तगू का माजरा समझ में आ गया। दरअसल गोरखपुर, बिहार और आजमगढ़ की तीन युवतियों ने पी एच सी हलीमनगर के फार्मासिस्ट की पत्नी पर यौन शोषण के गंभीर आरोप जड़े थे, वो भी खुद एस डी एम बिसवां के समक्ष उपस्थित होकर। बावजूद इसके उन्होंने मामले से उच्चाधिकारियों को रूबरू कराने के बजाय उल्टे खूब फजीहत कराई। इससे वो अपनी कुर्सी गंवा बैठे। पांचवी तस्वीर में बात करेंगे फिर भी बंद नहीं असलहों के प्रदर्शन की।
सीतापुर में लंबे समय से पुलिस असलहा बनाने की फैक्ट्री बरामद करने और एक कट्टा दो कारतूस पकड़ने के दावे करते आ रही है। ना तो असलहों का जखीरा कम हुआ है और ना ही असलहों का इस्तेमाल होना बंद हो रहा है। अक्सर नाजायज असलहों से धाएं धाएं होना आम बात है। इसकी बानगी देखना है तो रामकोट इलाके की इस घटना पर नज़र डालें, आपको खुद समझ में आ जाएगा कि किस तरह से पुलिसिया कार्रवाई हो रही है। दरअसल क्षेत्र की एक बेकरी दुकान पर कुछ दबंग बाइक से आ धमकते हैं। दोनों कमर में असलहा लगाए थे। कोल्ड ड्रिंक लेने के बाद जब दुकानदार ने पैसे मांगे तो तीस रुपये कम दिए। शेष पैसा मांगने पर दोनों फायर कर देते हैं। हालांकि बाद में दोनों ग्रामीणों के हत्थे चढ़ जाते हैं। तो यह था हमारा आज का कार्यक्रम। आपको फिर एक सप्ताह बाद पांच नई तस्वीरों के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
स्टडी I A S Lucknow में ही सिविल सेवा की तैयारी के लिए एक बेस्ट फैकल्टी के साथ एक मॉडर्न कैंपस उपलब्ध करा रहा है। अब स्टूडेंट बारहवीं के बाद ही आई ए एस और पी सी एस की तैयारी कर सकते हैं। इसमें बारहवीं के बाद आप ग्रेजुएशन करते हुए जो छात्र हैं वो आई ए एस की परीक्षा के लिए तैयार किए जाते हैं। अगर आप ग्रेजुएशन कर चुके हैं तो आप हमारे स्पेशल बैच में आई ए एस और पी सी एस की तैयारी कर सकते हैं। स्टडी I A S student के रहने और खाने की व्यवस्था भी उपलब्ध कराता है, जिससे वो अपना पूरा समय सिर्फ पढ़ने के लिए यूज कर सके। अधिक जानकारी के लिए आप कॉल करें nine five one seven one seven one seven double three पर।
खबर आपकी, नजर हमारी, देखते रहिए eye india.